सहारनपूर के सदर बाजार शेत्रान तरगत चौकी हसनपूर के पास वाहानों की चेकिंग की जा रही थी जिसमें एक पलसर सवार दो युवक पुलिस को देख भागने लगे जिनको पुलिस ने धर दबोचा पकड़े गई दोनों युवकों के पास से पुलिस को दो पिस्तल, चार जिन्दा कार्टूस, एक बंदूक, तीन जिन्दा कार्टूस वा एक खोका सहीत, एक मोटर साइकल बिना नंबर की बरामद हुई जिसकी मदद से इन्होंने लूट की घटना को अंजाम दिया था, पकड़े गई अभियुक्त फरीद ने बताया कि 18 फरवरी 2017 को वह अपने दो सातियों की मदद से थाना भवन शेत्रान तरगत भनेड़ा उससे बाहर उससे नहर के पट्री पर एक बाइक सवार दमपती को लूटने का प्रयास किया, लेकिन उन शामले में फरार फरीद पर भी पुलिस अधिक्षक शामली द्वारा 5000 का इनाम घोशित किया गया था, जिसको आज सारनपूर पुलिस वस्वैट टीम ने हत्यार के साथ धर दबोचा सारे लोग एक स्पेस्टिक इंपुट पर इन्होंने ट्रैप लगाया हसनपूर के पास में और साड़े साथ बजे दो जो की एक पलसर पर जा रहा है थे, उनको चैलेंज करके दिरफतार किया, उनके पास से दो इस्टल पॉइंट थी टूबो, हर एक के साथ दो जिंदा का जिसके साथ तीन कार्टूस और एक कोका कार्टूस बरामध हुआ है, मोटसाइकल मेरिक से चोरी होना बताई जाई है, जो अबरादी पकरे रहे हैं, फरीद और मूसा, इनके उपर ठानागोन शामली से 307-393, यह फरवरी 16 की धितना है, जिसमें एक महिला वा पुरुष मो पुरिवाती, जिस संब्द में तानागोन पर मुकर्मा लिखा था और वहाँ पर पुलिस अरिशक शामली रौदास पर पाँच हजार रुपय का इनाम भी पर रखा दिया है, यह दोनों का जिरफ्तार हुए, एक इनामी अपरादी है, अभ्यस्त अपरादी है, गैंस्टर साहिब लूट के कई मुगन में इसके ओपर पहले से हैं, और यह बहुत अच्छी प्रिवेंटिवी क्या रुआ है, अरुपय को इनके साथ का इनके साथ पादमाश था, जो इस वालदात में मौके पर गिरफतार हुआ था, यह तब से फराज चल रहे थे, इनको गिरफतार करके पूरा इसको सारे बादमाश मुकदमे के अब एक गाउंट फ़र हो चुके हैं,